हमें इस तरह का रेड फलेवर बनाने वाले जो बज्जार में मिलता है आप देख सकते हो दूसरा फलेवर बनाएंगे ओरेंज का जो बज्जार में फेंटा और मिरंडा मिलता है टोटल हम हमारे प्राने अ करीमान एक से ज़ेड़ मिलिट अपको इसको चलाना आए एक से देड़ मिनिट के अंदर अपना फ्लेवर बन के तहियार हो जाएगा आप देख सकते हैं ओरेंज का फ्लेवर बन के तहियार हो चुका है इसको पुरा च्छान के गाल के पुरा अच्छे से भर देंगे जो भी कच्रा होगा कुछ भी होगा उसमें अंदर शन्नी में आ जाएगा टोटली प्रोडक्शन निकलना स्टार्ट हो चुका है आप देख सकते हैं और एंज और रेड एनर्जी का स्टार्ट हो चुका इस तरह का बोटर भर चुका है साड़े चार से पांच रुपर में स्टिकर के साथ अपनी ब्रैंड की स्टिकर के साथ यह बोटर गिरन आप घर बेटे इसको हमारे सेंपल मंगाई कोल हमने जो फ्लेवर बनाए था जीरा मसला एक बनाता है और एक आरबूल बनाया था आज दूसरे दो फ्लेवर हम बनाने वाले जिसके अंदर इस तरह का रेड फ्लेवर बनाने वाले जो बजार में मिलता है आप देख सकते हो दूसरा फ्लेवर बनाएंगे औरेंज का जो बजार में फेंटा और मिरंडिया मिलता है तोटल हम हमारे कस्टमर को चार अलग अलग फ्लेवर का सेंपल बनाके इस तरह के बॉक्स में बनाके ओल ओवर इंडिया लूकेशन में भेजने वाले है तो चलिए दोस्तों टाइम क प्लेवर बनाने के लिए बाउल पड़ा हुआ है मिक्चर मशीन पड़ा हुआ है यहाँ पे सुगर का चीनी का बाउल पड़ा हुआ है देख से सुगर भी आप लेकर रखा हुआ है यहाँ पे रखा हुआ है सब चीज तो हम आपको बताएंगे फ्लेवर बनाना सब चेपले हम इस तरह का रेड फ्लेवर बना के दिखाएंगे आपको डालिए इसमें रेसिपी के इसाब से वाटर डालिए इसमें यह मरे बार फ्लेवर के एसेंस पड़े हुए है आप घर ब एक बहुत ही आपको प्रोसेसिंग सिस्टम यंदर बताने वाले दोस्तों और विडियो की इंदर बताने वाले दोस्तों यहाँ इसके अधर फ्लेवर को सुगर को एड़ कर रहे है अब देखिए सुगर हम इसके अंदर डाल रहे है ते पांच किलो का बेग हम पांच किलो का बेग डाल रहे है सुगर का शे लीटर ओटर अल्डे इमने इसमें डाल दिया है उसके बाद एक किलो सुगर हम इसको वेट करके दूसरा मारे पास पेकेट पड़ा है उसमें से कि एक किलो सुगर हमने एड़ कर दिया रेसिपी के साब से हमारे पास है जो मिक्षर मशीन है फ्लेवर मिक्षर ब्लेंडर या मिकलर ब्लेंडर को स्टार्ट कर देंगे सुगर को पिगालने के लिए ब्लेंडर को स्टार्ट कर दिया उसके बाद रेसिपी के नुसार जो फ्लेवर से एड़ कर देंगे हम उसके बाद उसका जो एसेंस रहता है एसेंस को एड़ करेंगे दो पांच रहते है इसके अंदर एक लिक्विट रहता है एक पावडर रहता है यहाद भी रेड हो चुका है अब देखिए आच और तक्रीबान एक से डीट मिलीटर कपको इसको चलाना है एक से डीज मिलीट के अंदर अपना फ्लिवर बन के त्यार हो जाएगा तर देखिए अब इस तरह का बाउल लेंगे उसके इसको फिलब कर देंगे अभी हमने सेंपल फिलेवर बने है इसलिए कम कौंटेटी इसके इंदर 200 बोटल का प्रोड़क्शन होगा आपको कौंटेटी ज्यादा बनाना इसके इंदर इसको इस तरह से आपको फिलब करना है बाउल में कोई भी बरतन में आप उसको फिलब करते हो तो इस तरह से उसको गाल लेना एक बार आपको अब देखिए बेस्ट कोलेटी का रेड एनरजी ट्रिंक में बन के तहियार है अभी हम हर एक बोटल में इसको फिलब करेंगे और आपके लुकेशन में इसको शेंड करेंगे कि अभी हम नेक्स फ्लेवर मारा बनाएंगे औरेंज का जो मिरिंडा फेंटा जो बजार में मिलता है उस तरह का फ्लेवर अभी हम दूसरा बनाएंगे इसमें अभी बनाएंगे औरेंज का फ्लेवर जो बजार में फेंटा है मरिंडा है माल्ता है उस तरह का मिलता है उस तरह का अभी फ्लेवर बनाएंगे रेसिपी के इसाब से साथ लीटर पानी ले ले लेंगे उसके अंदर हम शक्कर डाल देंगे राउनली रेसिपी के इसाब से तो सबसे बेले हमरे पास यहां पे 5 kg का पेकेट पुड़ा है यह अब देखिए यह पूरा सक्कर का पेकेट अमेड कर देंगे इसमें तेरा उनली पांच किलो इसमें सक्कर आता है पूरा पेकेट में पांच किलो इड़ कर दिया है एक किलो इडिशनली हम वेट करके डाल देंगे इसमें किलो इड़ कर दिया हमने इसमें इसमें डाल देंगे एक किलो सक्कर चालू कर दो मशीन को मशीन को स्टार्ट कर देंगे वाटर और सक्कर को मेल्ट करने के लिए हम होलीशने के बड़ाई अप़क्णत रेखेयरक्वी वेद आगे। के बातल दो मेलड़ का चाली मैं को सब्सक्रण ग्रशा econются कि इड़ कर देंगे इसमें कि उसके बड़ाद इसका जो इसका जो लीक्वीड लीकवीड़ कर देंगे इसमें एक से देढ़ मिनिट के अंदर पुरा मट्रियल अच्छे से पिगल जाएगा शक्कर पिकल जाएगा और उसके बाद बाउल में फिल अपर दे रहे हैं यहां पर आप देख सकते हैं और इंज का फ्लेवर बंद के तहियार हो चुका है इसको पुरा चान के गाल के पुरा अच्छे से भर देंगे जो भी कच्छा होगा कुछ भी होगा उसमें इंदर शनी में आ जाएगा टोटली अब यह बनके रेडी हो चुका है अभी हम मशीन के अंदर सप्लाइगर के उसका बोटल फिलिंग का पेकेजिंग बना कि आपको दोनों फ्लेवर्स बनके रेडी हो चुका है और रेड एनरजी का भी तहियार है और जो खाली बोटल रहते हैं वन टाइम यहां पर वोश करन पर देखिए नहीं जो बोटल मिल रहा है बजार से पेकेट उसको एक बार दोना परता है बोटल वोश र मशीन है इससे बोटल धुया जाता है अब देखिए पूरा बेस्ट को लेटी से बोटल को वश हो रही हैं आप आप देखिए उसके बाद फ्लेवर्स को मिस्के पर यहां पर दूसरा बदेखिए गलोएग के ऊतरा है इसका औरेंज का बाओल यहां पर कर लेगा उसको दूनों सब्सक्राब करने और डिस्पलेट न Mmm िटना कोंटेट कि त्याम seven करने किстना इसके हैं जी portion और को समय सेल तरह में सरै ना यह मशीन की कापैसिटी एक कुन्टे में 300 मोट नोम необходings इसके अंदर सबसे पहले पानी आ रहा है, जुम करके बताईए, जब देखिए, क्योंकि लाइन हमने क्लीन अप किया था, इसके लिए पानी वोटर आ रहा है, इसमें से देखिए, उसके बाद फ्लेवर आना चालू हो जाएगा, जो हमने इसमें फ्लेवर डाला हुआ है, फ् इसमें अब देखिए, सबसे पहले पानी आ रहा है, क्योंकि इसको वोटर से पहले क्लीन किया हुआ है, अब देखिए, यह रेड फ्लेवर आना चालू हो चुका है, इसमें से, अब यह हम इतना भी बोटल वोश करके, धोके, एक साथ, दोनों मशीन में, दोनों फ्लेवर क सबस्ते आट, 200-200-250 वोटल का प्रोडक्शन करेंगे, यह बोटल का क्वाटल का कॉंटेटी के साप से TESTER के सबसे भी सेटिंग करेंगे, उसके बद आपको दिखाएंगे, कि इसमें से कैसे बोटल भरा जाता है, कैसे तक्कन लगा जाता है, कैसे कैपिंग किया जाता है, निकलना स्टार्ड रोचुका है आप देख सकते हैं और रेड एनरजी का स्टार्ट हो चुका इस तरह का वोटर भर चुका है शाड़े-5 रुपे में प्रेंट की स्टिकर के साथ यह बोटर गिरने वाला है दोस्तों इसका क्वालेटी और स्ट्रॉंगनेस देखें दोस्तों पास का जूम से दिखाई है यहां पर सोड़ा भी रोगे यहां पर सिरफ आगिया यहां पर ढखन कितनी आसानी से इजी ली वर्क हो रहा है देश को देखिए इसमें कोई भी चीज़ का जुरूत नहीं है वन टैम आपको इस तरह से शेट करके दे देना है एक घंटे के अंद इस तरह से पूरा बावल भर रहा है देखिए इसका यह पूरा बावल फिलब हो रहा है इसी तरह से हम आपको ओल ओवर इंडिया कहीं पे भी आप सेंपल बेजेंगे आपको के टेस्ट करने के लिए कि आपका है प्रोड़क्ट आप बिकेगा कैसा चलेगा लोगों का डिम स्हीरा मसाला हो एकि इसके इंदर रेड एनरजी इसके बाद एक फ्लेवर एड़ करेंगे हम यह आ खरेंगे औरेंज चार फ्लेवर का शैंपल आपको घर बेट दिया जाएंगा दोस्तों फ्री और पोड़ कोई पी चार्ज निया दोस्तों है यह मशीन के अंदर 300 बोटल 1 इसमें बाडा मॉडre चीए आपको पांसो बोटल एक घंदे में हजार बोटल एक घंदे में वाँड बोटल दो जॅबंटल एक ऐस घंदे में तो हर एक तरह के प्लांट हमारे पास दोस्तो ऑवेलेबल और फिन अपलेंज कंदी में झाल झाल